नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। पवन पुत्र हनुमान जी के जन्म की रोचक कथा। ज्योतिषियों की सटीक गणना के अनुसार हनुमान जी का जन्म चैत्र पूर्णिमा को मंगलवार के दिन चित्रा नक्षत्र में मेष लगन के योग में सुबह छह बजकर तीन बजे हुआ था। हनुमान जी की माता अंजनी के पूर्व जन्म की कहानी। कहते हैं कि माता अंजनी पूर्व जन्म में देवराज इंद्र के दरबार में अप्सरा पुंजिकस्थला थी। बालपन में वे अत्यंत सुंदर और स्वभाव से चंचल थी। एक बार अपनी चंचलता में ही उन्होंने तपस्या करते हुए एक तेजस्वी ऋषि के साथ अभद्रता कर दी थी। गुस्से में आकर ऋषि ने पुंजिकस्थला को श्राप दे दिया कि जा तू बानर की तरह स्वभाव वाली वानरी बन जा। ऋषि के श्राप को सुनकर पुंजिकस्थला ऋषि से क्षमा याचना मांगने लगी। तब ऋषि ने कहा कि तुम्हारा वह रूप भी परम तेजस्वी होगा। तुमसे एक ऐसे पुत्र का जन्म होगा जिसकी कीर्ति और यश से तुम्हारा नाम युगों युगों तक अमर हो जाएगा। अंजनी को वीर पुत्र का आशीर्वाद मिला। श्राप के कारण उन्हें नारी वानर के रूप में धरती पे जन्म लेना पड़ा। उस श्राप का प्रभाव शिव के अंश को जन्म देने के बाद ही समाप्त होना था। वो जंगल में जीवन यापन करने लगी। जंगल में उन्होंने एक बड़े बलशाली युवक को शेर से लड़ते देखा और उसके प्रति आकर्षित होने लगी। जैसे ही उस व्यक्ति की नजरें अंजना पर पड़ी, अंजना का चेहरा वानर जैसा हो गया। अंजना जोर जोर से रोने लगी। जब वह युवक उनके पास आया और उनकी पीड़ा का कारण पूछा तो अंजना ने अपना चेहरा छिपाते हुए उन्हें बताया कि वह बदसूरत हो गई है। अंजना ने उस बलशाली युवक को दूर से देखा था, लेकिन जब उसने उस व्यक्ति को अपने समीप देखा तो पाया कि उनका चेहरा भी वानर जैसा ही था। अपना परिचय देते हुए उस व्यक्ति ने कहा कि वह कोई और नहीं, वानर राज केसरी है। जंगल में केसरी और अंजना ने विवाह कर लिया। केसरी एक बलशाली वानर थे जिन्होंने एक बार एक भयंकर हाथी को मारा था। उस हाथी ने कई बार असहाय साधु संतों को विभिन्न प्रकार से कष्ट पहुंचाया था। तभी से उनका नाम केसरी पड़ गया। केसरी का अर्थ होता है सिंह। उन्हें कुंजर सुदान यानी कि हाथी को मारने वाले के नाम से भी जाना जाता है। पंपा सरोवर। पुराणों में कथा है कि केसरी और अंजना ने विवाह कर लिया पर संतान सुख से वंचित थे। अंजना अपनी इस पीड़ा को लेकर मतंग ऋषि के पास गई। तब मतंग ऋषि ने उनसे कहा, पंपा सरोवर के पूर्व में नरसिंह आश्रम है, उसकी दक्षिण दिशा में नारायण पर्वत पर स्वामी तीर्थ है। वहां जाकर उसमें स्नान करके बारह वर्ष तक तप और उपवास करने पर तुम्हें पुत्र सुख की प्राप्ति होगी।
अंजना को पवन देव का वरदान। मतंग ऋषि रामायण कालीन एक ऋषि थे जो कि सबरी के गुरु थे। अंजना ने मतंग ऋषि और अपने पति केसरी की आज्ञा से तप किया। बारह वर्ष तक केवल वायु पर ही वे जीवित रही। एक बार अंजना ने शुचि स्नान करके सुंदर वस्त्र आभूषण धारण किए। तब वायु देवता ने अंजना की तपस्या से प्रसन्न होकर उस समय पवन देव ने कानों में प्रवेश कर उन्हें वरदान दिया। तेरे यहाँ सूर्य, अग्नि और स्वर्ण के समान तेजस्वी वेद वेदांगों का मर्मज्ञ महाबलशाली पुत्र होगा। अंजना को भगवान शिव का वरदान। अंजना ने मतंग ऋषि और अपने पति केसरी से आज्ञा लेकर नारायण पर्वत पर स्वामी तीर्थ के पास अपने आराध्य शिव की तपस्या में मग्न थी। शिव की आराधना कर रही थी। तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें वरदान मांगने को कहा। अंजना ने शिव जी से कहा, शिव बालक के रूप में उनकी कोख से जन्म ले। भगवान शिव तथास्तु कहकर अंतर्ध्यान हो गए। इस घटना के बाद एक दिन अंजना भगवान शिव की आराधना कर रही थी और दूसरी तरफ़ अयोध्या में इक्ष्वाकु वंशी महाराज अज के पुत्र और अयोध्या के महाराज दशरथ तीन रानियों कौशल्या, सुमित्रा और केकई के साथ पुत्र रत्न प्राप्ति के लिए श्रृंगी ऋषि को बुलाकर पुत्र कामेष्टि यज्ञ कर रहे थे। यज्ञ की पूर्णाहुति पर स्वयं अग्निदेव ने प्रकट होकर श्रृंगी ऋषि को खीर का एक स्वर्ण पात्र दिया और कहा कि ऋषिवर, यह खीर राजा की तीनों रानियों को खिला दीजिए। राजा की इच्छा अवश्य पूर्ण होगी, जिसे तीनों रानियों को खिलाना था। लेकिन इस दौरान एक चमत्कारी घटना हुई। एक पक्षी उस खीर की कटोरी में थोड़ा सा खीर अपने पंजों में फंसा कर ले गया और तपस्या में लीन अंजना के हाथ में गिरा दिया। अंजना ने भगवान शिव का प्रसाद समझकर उसे ग्रहण कर लिया। हनुमान जी का जन्म त्रेता युग में अंजना जी के पुत्र के रूप में चैत्र शुक्ल पूर्णिमा के दिन हुआ था। सामान्यतः लंका दहन के संबंध में यही माना जाता है कि हनुमान जी सीता जी की खोज करते हुए लंका पहुँचे और रावण के पुत्र सहित अनेक राक्षसों का अंत कर दिया। तब रावण के पुत्र मेघनाद ने हनुमान जी को ब्रह्मास्त्र छोड़कर उन्हें काबू में किया और रावण ने हनुमान जी की पूंछ में आग लगाने का दंड दिया। तब उसी जलती पूंछ से श्री हनुमान जी ने लंका में आग लगाकर रावण का दम्भ चूर किया। किंतु पुराणों में लंका दहन के पीछे एक और रोचक कथा जुड़ी हुई है, जिसके कारण श्री हनुमान जी ने पूंछ से लंका में आग लगाई। श्री हनुमान जी भगवान शिव के अवतार है। शिव से ही जुड़ा यह रोचक प्रसंग है। एक बार माता पार्वती की इच्छा पर शिव जी ने कुबेर से सोने का सुंदर महल का निर्माण करवाया। क्योंकि रावण ब्राह्मण था तो रावण से ही गृह प्रवेश की पूजा करवाई। उसने महल में प्रवेश के लिए शिव पार्वती से पूजा करवा कर दक्षिणा के रूप में वह महल ही मांग लिया। भगवान शिव ने वह महल उसे दान में दे दिया।
दान में महल प्राप्त करने के बाद रावण के मन में विचार आया कि यह महल असल में माता पार्वती के कहने पर बनाया गया, इसीलिए उनकी सहमति के बिना यह शुभ नहीं होगा। तब उसने शिवजी से माता पार्वती को भी मांग लिया और भोले भंडारी शिवजी ने इसे भी स्वीकार कर लिया। जब रावण उस सोने के महल सहित माता पार्वती को जाने लगा, तब अचंभित और दुखी माता पार्वती ने भगवान विष्णु का स्मरण किया और तब उन्होंने आकर माता की रक्षा की। जब माता पार्वती अप्रसन्न हो गई तो शिवजी ने अपनी गलती को मानते हुए माता पार्वती को वचन दिया कि त्रेता युग में मैं वानर रूप में हनुमान जी का अवतार लूँगा, उस समय तुम मेरी पूंछ बन जाना। जब मैं माता सीता की खोज में इसी सोने के महल यानी कि लंका जाऊँगा तो तुम पूंछ के रूप में रावण की लंका को जलाकर रावण को दंडित करना। इस प्रकार हनुमान जी ने रावण की लंका का दहन किया था। बाल्यावस्था में एक दिन अंजना जी हनुमान जी को सुलाकर फल फूल लेने गई। उसी समय बाल हनुमान भूख एवं अपनी माता की अनुपस्थिति में भूख के कारण आक्रंद करने लगे। इसी दौरान उनकी नज़र क्षितिज पर पड़ी। सूर्योदय हो रहा था। बाल हनुमान को लगा कि यह कोई लाल फल है। तेज और पराक्रम के लिए कोई अवस्था नहीं होती और यहाँ तो श्री हनुमान जी के रूप में माता श्री अंजनी के गर्भ से प्रत्यक्ष भगवान शिव शंकर अपने ग्यारहवें रुद्र के रूप में लीला कर रहे थे और श्री पवन देव ने उन्हें उड़ने की शक्ति भी प्रदान की थी। जब शिशु हनुमान को भूख लगी तो वे उगते हुए सूर्य को फल समझकर उसे पकड़ने के लिए आकाश में उड़ने लगे। उस लाल फल को लेने के लिए हनुमान जी वायु वेग से आकाश में उड़ने लगे और वे भगवान सूर्यदेव के पास पहुँच गए। भगवान सूर्य ने उन्हें अबोध शिशु समझकर अपने तेज से उन्हें जलने नहीं दिया। जिस समय हनुमान जी सूर्य को पकड़ने के लिए लपके, उसी समय राहु सूर्य पर ग्रहण लगाना चाहता था। हनुमान जी ने सूर्य के ऊपरी भाग में जब राहु का स्पर्श किया तो वह भयभीत होकर वहाँ से भाग गया। उसने इंद्र के पास जाकर शिकायत की कि देवराज, आपने मुझे अपनी क्षुधा शांत करने के लिए सूर्य और चंद्रमा दिए थे। आज अमावस्या के दिन जब मैं सूर्य को ग्रस्त करने गया तब देखा कि दूसरा राहु सूर्य को पकड़ने जा रहा है। राहु की बात सुनकर इंद्र घबरा गए और उसे साथ लेकर सूर्य की ओर चल पड़े। राहु को देखकर हनुमान जी सूर्य को छोड़कर राहु पर झपटे। राहु ने इंद्र को रक्षा के लिए पुकारा तो उन्होंने हनुमान जी पर ब्रज से प्रहार कर दिया, जिससे वे एक पर्वत पर गिरे और उनकी ठुड्डी टूट गई। हनुमान जी की यह दशा देखकर वायुदेव को क्रोध आया और उन्होंने उसी क्षण अपनी गति को रोक लिया और इसके कारण संसार के कोई भी प्राणी सांस नहीं ले सके और सब पीड़ा से तड़पने लगे। तब सारे सुर असुर यक्ष, किन्नर आदि ब्रह्मा जी की शरण में गए। ब्रह्मा जी उन सबको लेकर वायुदेव के पास गए। वे मूर्छित हनुमान जी को गोद में लिए हुए उदास बैठे थे। जब ब्रह्मा जी ने उन्हें सचेत किया तो वायुदेव ने अपनी गति का संचार करके सभी प्राणियों की पीड़ा दूर की। तभी श्री ब्रह्मा जी ने हनुमान जी को वरदान दिया कि इस बालक को कभी भी ब्रह्म श्राप नहीं लगेगा, कभी भी उनका एक भी अंग शस्त्र से भंग नहीं होगा। ब्रह्मा जी ने अन्य देवताओं से भी कहा कि इस बालक को आप सभी वरदान दे। तब देवराज इंद्र ने हनुमान जी के गले में कमल की माला पहनाते हुए कहा कि मेरे ब्रज प्रहार के कारण इस बालक की ठुड्डी यानी कि हनु टूट गई है, इसीलिए इन कपि श्रेष्ठ का नाम आज से हनुमान रहेगा और मेरा ब्रज भी इस बालक को नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। ये ब्रज से भी कठोर होंगे। भगवान सूर्य ने कहा कि मैं इस बालक को अपना तेज प्रदान करता हूँ और साथ ही इसको शस्त्र समर्थ मर्मज्ञ बनाता हूँ। इसे पड़ा पवन पुत्र का नाम हनुमान। हनुमान जी का जन्म उत्सव कैसे मनाया जाता है?
तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट अवश्य करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।